हेलो एब्रिवन आज ना लेक्षर मां आपने फिल्टर ना बेजिक सीसे वाद खरी सो आपने बदाने ख्याल छे के फिल्टर एके भी सर्कीट छे के जेना इन्पूट मां जो आपने गणिबधी फ्रिक्वेंसीज आप ये तो ए पटिगुलर फ्रिक्वेंसी ने ज आउट्पूट तरफ पास थवा देशे औने बाकी नी फ्रिक्वेंसीज ने नहीं थवा देशे अवे आपने जो ही है क्या फिल्टर नी शर्कीट मां आपने कया कंपोनेंट्स वापरी शक्किए औने क्या अपने ख्याल छे क्या हवे आज त्रोणे बेजिक शर्कीट एलिमेंट्स चे आ त्रोणे नी एक कॉमन क्यरक्टरिस्टिक्स चे क्या त्रोणे अवरोध आपने रेजिस्टर नो जे अवरोध छे जैने आपने आर तरीके दर्श आईये चे जैने आपने रेजिस्टेंस आईये चे आज जै अवर अवरोध छे ए फ्रिक्वंसी पर डिपेंड करतो नथे। एनो मतलग के जो तम्या रेजिस्टन ना इन्पूट माँ 50 Hz नूँ सिग्नल आपो, 100 Hz नूँ सिग्नल आपो, के 150 Hz नूँ सिग्नल आपो, जो आनों अवरोध 100 Ohm होए, तो या त्रोणे फ्रिक्वंसी ना सिग्नल न और आनों अवरोध केवो हसे के जे फ्रिक्वंसी साथे बदलातों हसे। पराव एडा माट एनी लिदे आपड़े आना अवरोध ने R तरीके नथी दर्शाओता, पड़ X तरीके दर्शाइए छे। आर अने X बनने अवरोध छे, पण R ए एवो अवरोध छे के जे फ्रिक्वंसी साथे बदलातों न थी, जैने आपड़े कैसू resistance जारे X ए एवो अवरोध छे के जे फ्रिक्वंसी साथे बदलाई छे, जैने आपड़े कैसू reactants एनों मतलग के इंडक्टर अने केपेसीटर जे अवरोध आपे छे, ए फ्रिक्वंसी साथे बदलातों होवा थी, आपड़े एने रेजिस्टन्स नहीं कहिए, पड़े रियक्टेंस कैसू X आ इंडक्टर नों रियक्टर शेकला आपड़े यहां L तरीके दर्शा विशू, अने यहां केपेसीटर नों शेकला यहां C तरीके दर्शा विशू XL जेचे ए इंडक्टर द्वारा आपड़ा मा आवतों अवरोध छे के जे फ्रिक्वंसी साथे बदलातों न थी ओके, चो रेजिस्टन्स नने रियक्टन्स नों आ एक बेजिक डिफ्रेंस चे जे तमारे यहां राखबानों छे आपने जे सर्कीट्स बनावी छे, फिल्टर सर्कीट्स ए फिल्टर सर्कीट्स नी अंदर आपने एवा कंपोनेंट्स लगावाना छे कि जे frequency dependent होए कारण कि आपड़े अमुक frequencies ने रोखवानी छे अने अमुक frequency ने पास करवानी छे इन्दक्टर ने capacitor आपड़े जोह लेए 4 possible configuration इन्दक्टर ने capacitor मां जो आपड़े आ एक indukटर वा परिये अने येने जो हुँ आरी ते connect करू अने वीजा केस मा केपसीटर वा आपर यहने हुँ आरिते कनेक तरू आपड़े जो यह सू थस सूने धारो के आपने आना इन्पूट मा बद्दीज फ्रिक्वंसी जापिये चे पड़े आपने आने पड़ु केटेग्राइज करी देए लो फ्रिक्वंसी अने हाई फ्रिक्वंसी एरिते लो फ्रिक्वंसी एडल आपने जीरो हर्ट्स गणी सू अत्यारे आपने हाई फ्रिक्वंसी ने आपने इन्फाइनाइट हर्ट्स गणी सू आज फ्रिक्वंसी ना सिग्नल्स आपने आने आपी सू तो आज ए इंड़क्टर छे ए आने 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 आब अन्य सिगनल ने अवरोध आपसे केटलो अवरोध आपसे हमणा आपने बात करिये प्रमाणे एकसेल जेकलो अवरोध आपसे बेजिक इलेक्टरिकल एंजिनियारिंग नामना सब्जिक मात तमे पनी गया छो के इंडक्टर द्वारा आप्पा मा अवरोद XL बराबर 2πFL होई छो तो जो मारा signal नी frequency 0 Hz होई तो आपने यह जोई है for low frequency 0 Hz माटे केटलो था से XL 2π0F which will be 0 अने high frequency माटे same XL आपने count करिये तो 2π high frequency माटे F नी value के लिए लग सो infinite Hz into L, so infinite into anything will be infinite अनो मतलब सूथायो के जे इंडक्टर छे ए लो frequency ना सिगनल ने केटलो अवरोद आप्षे? 0 अवरोद आप्षे अने high frequency ना सिगनल ने केटलो अवरोद आप्षे? इंफाइनाइट अवरोद आप्षे अनो मतलब सूथायो के इंडक्टर low frequency ना सिगनल ने रोक्षे नहीं, पण high frequency ना सिगनल ने रोक्षे आटलो बदो अवरोद आप्षे एनो मतलब सूथायो के जारे तमने low frequency नू सिगनल इंडक्टर ना इंप्षे आप्षे तो इंडक्टर जे छे ए कोई अवरोद नहीं आप्षे एनो मतलब सूथायो एनो रोक्षे ना थी एडले आ सिगनल एमाथी पास थाई जासे आने तमने आउट्पूट मां मरसे ओके हवे जो हुए याँ इंपूट मां high frequency नू सिगनल आप्षे तो आज ए इंडक्टर छे एक एटलो अवरोध आप्षे आपड़ हमना गणियों प्रमाणे infinite मतलब के बौव बदो अवरोध आप्षे एनो मतलब सुथायो के आ सिगनल आई याथी पास थाई शक्से नेकें कारण के ए ने आठलो बदो अवरोध आप्षे एनो मतलब हाई फ्रिक्वएंसी ने सिगनल तमने आउट्पूट माँ मढ़ से ने तो तमें जो द्यांती नोटीस करो तो तमने खबर पड़े कि इंडक्टर ने जुँँ लो फ्रिक्वएंसी याँने हाई फ्रिक्वएंसी बनने सिगनल आपू तो आउटपूड मा मने खाली low frequency नूँ सिगनल मडे छे एनों मतलग के high frequency signal ने एने पास थवा दिदू नए सेम वस्तू आपड़े आ केपसीटर वाड़ा case माटे फण विच्छारिए तो low frequency नूँ और high frequency नूँ बनने सिगनल आपड़े आपिए आपड़ा ease माटे आपड़े low frequency ने जीरो हर्ट्स गणी सो और high frequency ने इन्फाइनाइट हर्ट्स गणी सो आजे capacitor चे ए या बनने सिगनल ने अवरोध आपसे xc जेटलो अगेन बेजिक इलेक्टरिकल एंजिन्यारिंग मा तमें वणे गया चो के capacitor द्वारा आपड़ा माओ तो reactance xc बराबर 1 अपोन 2 pi fc इन्वर्जली प्रपोजनल छे xc अने frequency सो अगेन आपड़े आपड़े केस विचारिए कि जो low frequency नो signal आपड़े आपिए तो इन्ड़ केपसिटर केटलो आपड़े आपसे एक व्यक्वेशन मा आपड़े f नी जेग्या मुखिशू low frequency छे एकले 0 सो इट विल बी 1 अपोन 0 that is equal to infinite ओके अने सेम वज़तू high frequency माटे count करिया आपड़े high frequency माटे capacitor केकलो आपड़े आपसे आपड़े 1.2π f नी जग्या आपड़े high frequency छे एटले infinite मुखिशू so infinite into c which is what? 1 upon infinite अने एक भागया infinite नी आणसर सुथ आपसे 0 आनो मतलब सुथायो के जे capacitor छे ए low frequency ना signal ने infinite आपड़े आपसे अने high frequency ना signal ने कोई अवरोध नहीं आता मतलब के रोग से नहीं इनो मतलब के जो आ बनने signal यह होए तो capacitor आ low frequency वाड़ा signal ने आटलो गदो अवरोध आपसे एनो मतलब के आ signal एनी अंदर थी पास थे ने आउटपुट साइड जई शक्से नहीं जारे high frequency ना signal ने ए अवरोध न थी आप तो 0 मतलब कोई अवरोध आप तो न थी रोग तो न थी इनो मतलब सुथायो के high frequency नो signal यह यह थी पास थे ने आउटपुट बाजू जई शक्से इनो मतलब के low frequency signal मने आउटपुट मा मढसे नहीं और high frequency signal मने मढसे तो अगेन तम्हें जो note कर हो तो तुमने खबर पड़े के capacitor ने जो आपने low और high बनने signal आपिए बनने frequency वाड़ा signal आपिए तो आउटपुट मा मने खाली high frequency नो जग्नल मढसे low frequency signal मढसे नहीं और सेम वस्तु आपणे हजी बे वार करिये पर एक इसमा आपणे शू करिये छे यहां आपणे शू करिये इंडक्टर ने के होरीजोंटली मांट करिऊ अब हावे आपणे वर्टिकली मांट करिये अगेन इन्पुट मा आपणे आपके शू लो फ्रिकवंसे नो झिगनल अने high इस माटे आपड़े आने 0 Hz गणी आने आने आपड़े infinite Hz गणी ओके आगणना केलकुलेशन ना रेफरेंस साथे आपड़े गणी है तो जल्दी गणाई जासे आगण आपड़े गणी हुए प्रमाणे low frequency माटे इंडक्टर केटलो अवरोध आपसे कोई अवरोध नहीं आपए एनो मतलब के आज ए लो फ्रिक्वेंस नों सिग्नल छे ए आई इंडक्टर माथी पास थाई जासा कारण के इंडक्टर लो फ्रिक्वेंसी ने 0 अवरोध आपए छे रोक्तू न थी एनो मतलब के लो फ्रिक्वंसी नव शिग्नल शिग्नल मांटे इंड़क्टर केटलो अभुझ भथओ इनो मतलकं के आँ हाइ फ्रिक्वंसी नव सिग्नाल आ इंड़क्टर मां थी पास थाई शक्से ू Pero तो नीचे तो आई शक्से ने केम कारण क्या इंडक्टर रेने इन्फाइनाइट अवरोध आपे छा आपने या गणी में प्रमाण तो यहनो मतलब क्या सिग्नल क्या जासे आउट्पूट साइड जासे यहनो मतलब आउट्पू अमने कई सिग्नल मढचे हाई फ्रिक्वेंसी सिग्नल मढचे कारण के लो फ्रिक्वेंसी सिग्नल तो इंडक्टर माथी पास थाई ने बाइपास थाई गव रैट पाछू जत्तु रहूँ अईया आउट्पूट साइड मढचे ने तो तम्में जो आँ बननने वस्तूने कंपेर करो तो तमने खबर पड़े के एक अज इंडक्टर वा आपरेलू छे बनने माँ खाली यहने मुकवानी रीत अलग अलग छे यहां आपने यहने horizontally mount करियो छे यहां आपने यहने verticallyly mount करियो छे जो मढती नथी, हओ केम थहू कारण के जे कोई पन सिगनल इंडक्टर मा ती पास थाई छे ऐ सिगनल आ केस मां output बाजु जाये छे जयरे आ केस मां पास थायलू सिगनल आउट पूट बाजु जवाने चग्याए पाच्छु जत्तूरे छे इन्पूट साइड, एटले जे वस्तु पास थाय छे ए आउट्पूट मा नई मड़े, बन्ने केस मा पास लोफरिक्वेंसी थाय छे इन्डक्तर मा थी, आ केलकुलेशन प्रमाणे कौन पास थाउ जोई है, लोफरिक्वेंसी ज पास थावी जोई ह पड़ एने मुखवानी रीत प्रमाणे पास थहली लो फरिक्वंसी आउट पुट बाजू जाई छे, जारे अईया पास थहली लो फरिक्वंसी आउटपूट बाजू जाएं पाची जत्ती रे छे, कांट का अपड़ एनै वर्टिकली मुखेलों छे आ सेम वस्तू capacitor मा पुण थसे विचारों यहां आपने low frequency याने high frequency बनने सिगनल आपेला छे आने 0 Hz गणी याने आने infinite Hz गणी उपरना calculations प्रमाणे तो मैं जोई शको चो के low frequency माटते capacitor केटलो अवरोध आपसे बाउज बदो, infinite जेटलो अने high frequency ने कोई अवरोध नहीं या इनों मतलब सु थायो के आज ये high frequency नूँ सिगनल छे एक capacitor माथी पास थाई जसे करण के capacitor येने अवरोध आपतू ना थी आ पास थे येलू सिगनल आउटपूट साइट तो जसे नहीं एतो पाचू जत्तू रहू अने जे low frequency नूँ सिगनल छे एनों मतलब क्या high frequency नूँ सिगनल मने आउटपूट मा तो मढवानू ना थी करण के ये तो पास थाई ने जतू रहू हवे आ जे low frequency नूँ सिगनल छे ए low frequency नूँ सिगनल माटे तमारू capacitor के टलो अवरोध आपसे इनों मतलब क्ये पास थवा देशे नहीं तो ए सिगनल नीचे आई शक्तू ना थी तो एक्या जैसे आउटपूट से जैसे एनों मतलब क्या आउटपूट मा मने low frequency नूँ सिगनल मढ़ से वापर्यूचे एक कंपोनेंट केपेसीटर पड़ इने मुकवानी रीत अलग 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 छे बन्ने केस मा तमारू capacitor तो कौने पास करसे हाई frequency नेज पास करसे 0 अवरोध आपेचे मतलब पास करसे पड़ आ केस मा सू थाई छे पास थाईलू हाई frequency सिगनल आउटपूट बाजो जाई छे जारे आ केस मा पास थाईलू हाई frequency सिगनल आउटपूट साइड नहीं पन पाछू जत्तू रहे छे इनपूट साइड एकला आउटपूट मा आपने हाई नहीं मढ़े तो वद्यू जे छे लो फ्रिक्वेंस नूँ सिगनल मढ़ से तो आज ये चार पॉसीबल कनेक्शन्स चे कन्फिग्रेशन्स चे आ चार नी मदथी आपने फिल्टर नी सरकीट बनावानी छे बे टाइप ना फिल्टर जा आपने अत्यारे वाद करीशू एक छे लो पास फिल्टर और बिजू छे हाई पास फिल्टर अब नाम परती आपने आइडिया आव एक लो पास फिल्टर सु करतु हसे लो फ्रिक्वंसी ने पास करीने आउटपूट मा लई जत्तु हसे और हाई फ्रिक्वंसी ने पास थावा देतु नहीं होई ज्यारे high pass filter सु करतू हसे, ये high frequency ने pass थे इने output मा जवा देतू हसे, low ने pass थावा देतू नहीं होई, बन्ने filter ना input मा low और high बन्ने type नी frequency ना signal हसे, पर low pass filter खाली low ने pass थे इने output मा जवा देसे, तो उपरनी चार सर्कीट्स नी मदद थी आपने आ बे फिल्टर नी सर्कीट बनावानी ट्राय करवानी छे पर एक वज तु ज्यान राखिया आपने के सर्कीट्स नू जे कन्फीग्रेशन से आपने बे टाइप नू राखी शू तो तो टाइप नू नेटवर्क क्यों देखा तू असे इनना नाम पर थी आईडिया आवे राइट टी शेप असे नो तो तम्हें जो तो आ तमने टाइ पाइटाइप नू नेटवर्क बनी गवु शेम फई फयों पाइटईच्नू नेटवर्क क्यों हसे जेंफॉश यह पाइटाइप नू आसे आजें रेक्टेंगल देखाये उननी जग्म आपणें श्मूखवानौ चे एपाई पाई टाइक नू नेटवक क्यों हसे जेनो शे पाई टाइक नू असे आज ए रेक्टेंगल देखाए छे एनी जग्या आपने कंपोनेंट्स मुखवाना छे एकंपोनेंट्स मुखवाना छे के जे थी आ सरकीट मा इन्पूट मा जो लो अने हाई बनने सिग्नल आप उता पड़े सेम अनी माट पर ती अने पाई बनने रहेशे आपने आने ज रेफ्रेंस तरीके ले लिए ओके उपनी चार सरकीट्स पर थी आपने नकी करिए कि यहां कया कंपोनेंट्स आपने मुखवा जोई आपने त्यारे फोकस करिए लो पास फिल्टर पर तो मारे एवी सरक सरकीट्स पर थी जोई एक कयू आपने वाप पर भू जोई है आ सरकीट्स मा तो मने खबर पड़े के आडा कंपोनेंट्स तरीके जो हूँ इंडक्टर वा पुरू तो मने आउट्पूट मा लो फ्रिक्वेंसी मड़े अने आपने एच जोई है तो एक कंपोनेंट आ होई सक्के प्रे आने जो हो आखे इसमा आउट्पूट मा सुम मड़े छे हाइफ फ्रिक्वेंसी पन आपने तो सु जोई है लो पास फिल्टर बनावा माटे लो फ्रिक्वेंसी अटले आने आपने वाप पर ही शू नहीं पैने चुहाइकट ही शिव्हाँ भी करें दुल्हाँ लिवाँ सीव्हागा है तुमने आउट्पूट मां सुमड़ से लो फ्रिक्वंसी नूँ जी सिगनल मांड़ से आपने ड्रौ करी नाखे आड़ा कंपोनेंट थरीके इंडक्टर बेवार अने उभा कंपोनेंट थरीके केपेसिट आ सेम वस्तु जो तम्हें आप पाई मांटे पन करो तो तमने यह सर सुमड़ से आड़ू कंपोनेंट एकत छे स्वेकाज इंडक्टर अने उभा बेच छे एटले बेख हैपसिट तो आ थाई गयू ती टाइप लोपास फिल्टर आने आ थाई गयू पाई टाइप लोपास फिल्टर अब या सेम वस्तु आपने हाई पास फिल्टर मांटे पन करिये सेम टाइपनों शेप रेसे नेक्टवोग नो पणवे आपने आ चार मां थी एवा कनेक्शन्ज लेवाना के जेना आउट्पूट मां मने हाई फ्रिक्वेंसी मले तो सो अब्वियस के आना आउट्पूट मां हाई मले छे एटले हवे आपनों काम नूसु छे आ अने आपने सुकर्वानु हाई प्रिक्वेंटर अडा पूर्ट टरीकिए केपेसिटर दुकDENiltर नो éc Burd तो अजयों पाई पक रिक्वानें हाई फ्रिक्वेंसींज आपसे तो आपने इंक ड्रॉव करी दहीं है आइटा म्यां केपेसिटर दहीं तो T ए टाउट्पनेट ना टाइप हाई पास फिल्टर आने एज रिते पाई मां एकच बार एकच बार केपसिटर आवसे कानी केच आड़ू कंपोनेंट छे अने बे इंदक्र आवसे आथे गवाउं पाई टाइप हाई पास फिल्टर कर नेक्स लेक्ट्र मां आ सरकीट्ट वी से डीटेल मां बात खरीश्यू आछ थे T टाइप बैकाने में हाउ सब्सक्राइप अने ऐन कि फीगण आघण ना इक्स्टले शे आ निपतिया थी कल थीbelो थे घंकुआ